Hello friends, welcome to our YouTube channel my school. आज हम पढ़ने वाले हैं एक नया topic, area of a triangle. आपने एरिया ऑफ ट्रायंगल पहले भी पढ़ा है और आपको फॉर्मूला भी पता है, पर इस बार हम Coordinate Geometry की हेल्प से पढ़ेंगे। आपको याद होगा प्रीवियस फॉर्मूला हमारा क्या था एरिया ऑफ ट्रायंगल निकालने के लिए, one and half into base into height. हमने नाइन्थ क्लास में एक हेरोन्स फॉर्मूला भी पढ़ा था जिसकी हेल्प से भी हम एरिया ऑफ ट्रायंगल निकालते थे। पर अब हमें करना क्या है, अभी हमें Coordinate Geometry की हेल्प से निकालना है। सपोज हमें सिर्फ कोऑर्डिनेट्स दिए हैं किन्हीं तीन पॉइंट्स के और हमें बेस और हाइट की वैल्यू नहीं पता है, तब हम इस फॉर्मूला का यूज़ नहीं कर सकते एरिया निकालने के लिए। पर अगर हमें कोऑर्डिनेट्स दिए हुए हैं तभी भी पॉसिबल है एरिया निकालना with the help of Heron formula also. वो थोड़ा लेंथी प्रोसेस हो जाएगा, तो हमें करना क्या होगा, हमें with the help of coordinate geometry अपना फॉर्मूला डिराइव करना होगा और इस वीडियो में हम वही फॉर्मूला डिराइव करेंगे। सो चलिए बिना देर किए स्टार्ट करते हैं अपना फॉर्मूला डिराइव करना। सपोज हमें किन्हीं भी तीन पॉइंट्स के कोऑर्डिनेट्स दिए हैं, पॉइंट ए का दिया है हमें x one y one, B का दिया है एक्स टू वाई टू और सी का दिया है x three y three. So अभी हमें करना क्या होगा, हमें ये पॉइंट्स को कोऑर्डिनेट्स की हेल्प से प्लेन में ड्रॉ करना होगा। सो हमने यहाँ पर एक्स वाई जो है कोऑर्डिनेट्स ड्रॉ कर लिए हैं अपने प्लेन में। पॉइंट ये हमारा ए है, ये हमारा बी है, ये हमारा पॉइंट सी है। इन तीनों पॉइंट्स को हमने ज्वाइन कर लिया। सो, अब हमें करना क्या है, अब हमें ये वैल्यू नहीं पता है, यहाँ से यहाँ तक बी सी की जो वैल्यू है, हमें ए सी की वैल्यू नहीं पता है, ए बी की नहीं पता है, तो इनकी वैल्यू हमें निकालनी पड़ेगी। सो, इनकी वैल्यू निकालने के लिए हमें इन, इन पॉइंट से एक्स एक्सिस पर परपेंडिकुलर ड्रॉ करना पड़ेगा। सो ए पॉइंट से परपेंडिकुलर होगा हमारा ए पी, बी से होगा बी क्यू, सी से होगा सी आर, वही हमने यहाँ पर लिखा हुआ है। सो, ये परपेंडिकुलर ड्रॉ करने के बाद हमारे यहाँ पर आप अगर ध्यान से देखें तीन ट्रेपेजियम बन रहे हैं, तीन शेप ट्रेपेजियम शेप बन रही हैं। कौन कौन सी, एक है हमारा A B Q P, A B Q P ये वाली शेप, ये हमारा ट्रेपेजियम है। दूसरी कौन सी है, A P R C, A P R C कौन सी शेप है, ये वाली शेप, ये जो कंप्लीट शेप है ये भी एक ट्रेपेजियम है। और एक कौन सी है, बी क्यू आर सी, मतलब ये वाली शेप, ये वाली शेप, ये भी हमारा एक ट्रेपेजियम है। सो यहाँ पर टोटल हमारे तीन ट्रेपेजियम ड्रॉ हो गए। अब हमें करना क्या है, अब हमें अपना फॉर्मूला लगाना है area of triangle A B C के लिए। अब अगर आप ध्यान से यहाँ पर देखें, सो अगर हमें इस ट्रायंगल का एरिया निकालना हो, सो वो कैसे निकालेंगे।
ये हमारी कंप्लीट शेप है A B Q R C, ये वाली शेप जो है हमारी ये कंप्लीट शेप है। इसमें से अगर ये वाली शेप का एरिया माइनस कर दिया जाए, ये शेप का एरिया, सो क्या एरिया बचेगा? ये ट्रायंगल बचेगा। वही हमने यहाँ पर किया है। अब यहाँ पर हमारे तीन ट्रेपेजियम थे टोटल। सो यहाँ से हमें अभी करना क्या है, यहाँ पर हमें दो ट्रेपेजियम को प्लस करना है। कौन से? ए बी क्यू पी। एक ये वाला जो ट्रेपेजियम है हमारा ए बी क्यू पी, अगर इसमें हम इस वाले ट्रेपेजियम को प्लस कर दे तो ये कंप्लीट शेप का वैल्यू आ जाएगा। वही हमने यहाँ पर किया है। अगर आप इसको सिर्फ यहाँ से ऊपर का पार्ट देखें तो जो हमने प्लस किया है दो ट्रेपेजियम को, सो ये दोनों मिलकर ये एरिया और ये एरिया हमारा पूरा कवर कर ले रहे हैं। अब इसमें से हमें माइनस क्या करना है, ये ट्रेपेजियम का एरिया माइनस करना है, तो हमारी कौन सी शेप बच जाएगी, ट्रायंगल बच जाएगा। वही हमने यहाँ पर लिखा है minus area of trapezium B Q R C. So अभी आपको पता ही होगा एरिया ऑफ ट्रेपेजियम क्या होता है हमारा, one and half into sum of parallel sides multiply distance between them. मान लीजिए ये हमारा कोई ट्रेपेजियम है, ये हमारा ट्रेपेजियम है, ये है ए बी सी डी। अगर हमें इसका एरिया निकालना हो तो क्या होगा, one and half into sum of parallel sides. Parallel sides कौन सी दिखाई दे रही हैं आपको, इसमें टोटल चार साइड्स हैं, ये और ये पैरेलल नहीं है, पैरेलल कौन सी साइड्स हैं, ये और ये। सो क्या हो जाएगा, A D plus B C into distance between parallel sides. Distance क्या है, ये, तो ये क्या होगा, सी डी। सो यही एक ट्रेपेजियम का एरिया होगा, वही हमने यहाँ पर लिखा है। उसी फॉर्मूला की हेल्प से हम इन तीनों ट्रेपेजियम का एरिया निकालेंगे। सो एरिया क्या हो जाएगा हमारा, हमें पॉइंट ए पता है, बी पता है, सी पता है, तो यहाँ से वन एंड हाफ इंटू ये वाला फर्स्ट वाला सेक्शन कौन से ट्रेपेजियम का है हमारा, A B Q P, right. ये वाला कौन से वाले का है, ए पी सी आर, और ये वाला एरिया ये है B Q C R. So यहाँ से इस वाले ट्रेपेजियम का, इस वाले ट्रेपेजियम का एरिया क्या हो जाएगा, one and half into parallel sides का sum B Q plus A P, वही हमने यहाँ पर लिखा है, B Q plus A P into distance between them Q P. अब A P C R trapezium का एरिया क्या हो जाएगा, A P plus C R parallel sides into distance between them by two, P R है इनके बीच की डिस्टेंस। सो ये हो गया minus one and half into इस वाले ट्रेपेजियम का area B Q into C R इसकी प्लस सी आर इसकी हो जाएंगी पैरेलल साइड्स का सम इंटू क्यू आर इनके बीच का डिस्टेंस। अब हमें निकालना क्या है, इनके बीच का डिस्टेंस। अब हमें कोऑर्डिनेट्स पता है, अगर आप ध्यान से देखें तो यहाँ से यहाँ तक की डिस्टेंस क्या है एक्स एक्सिस पर, ये वाला कोऑर्डिनेट है एक्स थ्री, एक्स थ्री। यहाँ से यहाँ तक की डिस्टेंस क्या है, एक्स वन, ये कोऑर्डिनेट दिया है, और यहाँ से यहाँ तक की डिस्टेंस क्या है, एक्स टू। अब इनकी वैल्यूज़ रखेंगे, ये जो हमारे A B, B P, B Q, ये सब लाइंस हैं। So one and half B Q की वैल्यू क्या होगी, ये वर्टिकल लाइन है हमारी वाई एक्सिस पर, यहाँ तक क्या वैल्यू है, Y two, Y two plus Y one. A P की वैल्यू, ए पी क्या है हमारा, ये वाला डिस्टेंस, सो इसकी वैल्यू होगी Y one into Q P क्या होगा, क्यू पी क्या है, ये डिस्टेंस। ये डिस्टेंस कैसे निकालेंगे, अगर इस वाले डिस्टेंस में से, इस डिस्टेंस में से डिस्टेंस माइनस कर दी जाए तो क्या आ जाएगा, ये डिस्टेंस आ जाएगा, वही हमने यहाँ पर किया है। अब ए पी क्या होगी हमारी, ए पी हमारा ये होगा वाई वन, वाई एक्सिस पर वर्टिकल लाइन है, और सी आर क्या होगा, ये होगा Y three into P R क्या होगा, ये वैल्यू अगर इस पूरी वैल्यू में से इतनी वैल्यू माइनस कर दी जाए तो पी आर की वैल्यू आ जाएगी। पूरी वैल्यू है हमारी एक्स थ्री माइनस इतनी वैल्यू है एक्स वन, तो ये वैल्यू आ गई हमारी। अब बी क्यू की वैल्यू क्या होगी, ये वाली वैल्यू अगेन हमारी वाई टू है, सी आर की वैल्यू क्या है हमारी, सी आर की value Y three into Q R, Q R क्या है हमारा, ये वाला डिस्टेंस। सो ये वाला डिस्टेंस कैसे आएगा, X three minus X one, X two, sorry ये वाला डिस्टेंस निकालेंगे माइनस इसमें से हम, तो X three minus X two. So ये कंप्लीट हमने यहाँ पर सारी जो है वैल्यूज़ नोट डाउन कर ली। अब हमें क्या करना है, हमें फिर से एरिया निकालना है। अब ये सेम फॉर्मूला लिखा है जो हमने प्रीवियसली निकाला था एरिया ऑफ ट्रायंगल का, अब इसको हमें सॉल्व करना है। मतलब एक्स वन के कॉफिशिएंट एक साइड करने हैं, एक्स टू के एक साइड करने हैं और एक्स थ्री के एक साइड करने हैं। सो जब हम इनकी अंदर मल्टीप्लाई करेंगे तो एक्स वन के मल्टीप्लाई में यहाँ Y two plus Y one है, यहाँ एक्स वन के मल्टीप्लाई में क्या है, वाई वन और वाई थ्री, बट ये माइनस में है। सो इसमें कौन सी टर्म कॉमन है, वाई वन, तो दो माइनस वाई वन से वाई वन कैंसिल आउट हो जाएगा क्योंकि यहाँ माइनस में है, बचेगा क्या, Y two minus Y three, यही हमने यहाँ पर लिखा है। अब इसी तरह एक्स टू का कॉफिशिएंट देखेंगे, एक्स टू की जब हम अंदर मल्टीप्लाई करेंगे तो वाई टू वाई वन आएगा, यहाँ पर क्या कॉफिशिएंट है एक्स टू का, वाई टू वाई थ्री, क्या कॉमन है, वाई टू, यहाँ माइनस का वाई टू है, यहाँ प्लस का वाई टू है, तो ये दोनों कैंसिल आउट हो जाएंगे, क्या बचेगा, वाई, वाई थ्री और वाई वन। ओके, अब एक्स टू एक्स थ्री का कॉफिशिएंट क्या है हमारा यहाँ पर, Y one plus Y three, यहाँ पर क्या है, Y two plus Y three, यहाँ पर क्या कॉमन है, वाई थ्री, यहाँ प्लस का वाई थ्री है, यहाँ माइनस का वाई थ्री है, सो ये दोनों कैंसिल आउट हो जाएंगे, क्या बचेगा, Y one minus Y two. So at last हमारा ये फॉर्मूला आएगा और यही हमारा जो है एरिया ऑफ ट्रायंगल का फॉर्मूला है जब हमें तीन पॉइंट्स के कोऑर्डिनेट्स दिए हों। अब आपको ये देखने से लग रहा होगा कि इसको याद करना काफ़ी टफ है, ये याद नहीं रह पाएगा, बट इसको याद करने की एक ट्रिक है। देखिए यहाँ पर हमने X one, x two और एक्स थ्री लिए, राइट। इतना आपको याद रहेगा। पहले एक्स वन, एक्स टू और एक्स थ्री, इन तीनों के हमें कोफिशिएंट लिखने हैं। कोफिशिएंट कैसे लिखेंगे? एक्स वन के साथ क्या आएगा? हमारे तीन पॉइंट्स हैं, point number one, point number two, point number three. जब हम पॉइंट नंबर वन लेंगे तो पॉइंट नंबर वाई के कोफिशिएंट में पॉइंट टू और थ्री आएंगे, सो टू माइनस थ्री। जब हम टू लेंगे, एक्स टू की वैल्यू लेंगे, सो टू को छोड़ देंगे, थ्री और वन आएंगे, वही यहाँ पर आया थ्री माइनस वन। जब हम थ्री को लेंगे तो हम थ्री को छोड़ देंगे, दो वाई के साथ कौन से को नंबर आएंगे, वन और टू, सो यहाँ पर भी वन माइनस टू आया है। सो ये इसको याद करने की इजी सी ट्रिक है और यही हमारा फॉर्मूला है जो हमने डिराइव किया एरिया ऑफ ट्रायंगल के लिए इन Coordinate Geometry. सो अगर हमें तीन पॉइंट्स के कोऑर्डिनेट्स दिए हों और हमें बेस और हाइट की वैल्यू ना पता हो किसी भी ट्रायंगल में, सो हम उन तीन कोऑर्डिनेट्स की हेल्प से अपना एरिया निकाल सकते हैं। ये फॉर्मूला हमने सिर्फ इसलिए डिराइव किया कि आपको ये समझ आए कि ये फॉर्मूला आया कैसे है, बट बाकी आपको अगर एग्जाम्स में क्वेश्चन आते हैं डायरेक्ट, देन वो कोऑर्डिनेट्स पता होंगे, आपको सिर्फ इस वाले फॉर्मूला में अपने पुट करना है वैल्यू को कोऑर्डिनेट्स की, देन आपका आंसर आ जाएगा। सो आई होप आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको वीडियो पसंद आया है so please like, share and subscribe our YouTube channel. मिलते हैं अगले वीडियो में कुछ एग्जाम्पल्स के साथ। तब तक के लिए thank you and bye bye.